हाँ दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Nibash Ray. YouTube channel Nibash Ray में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं नारियल के पौधे के बारे में आप लोगों से कुछ खास चर्चा करने वाला हूं। नारियल का पौधा किस प्रकार के जगह में लगाना चाहिए, किस परिस्थिति के जगह होना चाहिए, नारियल का पौधा लगाने से पहले उसको कौन सा ब्रीड देख के लगाना चाहिए, ब्रीड का पहचान आप कैसे करेंगे, इस विषय में आप लोगों से आज काफ़ी लंबा चर्चा होने वाला है। तो दोस्तों चर्चा में जाने से पहले आप लोगों से मेरा विनम्र निवेदन है कि प्लीज़ अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में आने वाली जो वाल घंटी वाली जो निशान आती है उसमें आप क्लिक कर दीजिए, ताकि जो भी वीडियो मैं नया बनाऊँ वो आप तक सबसे फास्ट पहुँच जाए। सब्सक्राइबर होना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। हमारे प्रमोशन आप ही के लोगों के हाथों में है। आप अगर उंगली से इशारा करोगे तो हमारा प्रमोशन हो सकता है। इसलिए प्लीज़ आप लोगों से मेरा विनम्र निवेदन है, प्लीज़ अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर है तो प्लीज़ हमारे चैनल को प्लीज़ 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 आप सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों सीधा हम टॉपिक पर चलेंगे आज। ये जो नारियल का पौधा आप देख रहा है, ये नारियल का पौधा पहली बात तो किसी किसी लोग मतलब गलत जगह पर लगा लेते हैं। जो प्लेस जो चॉइस करते हैं वो प्लेस सही नहीं होते हैं। जैसे खास करके मैं आज ये कहना चाहूँगा कि नारियल का पौधा किसी बड़े झाड़ के नीचे लगाना नहीं चाहिए, खुले आसमान के नीचे लगना चाहिए। कभी-कभी लोग देखा जाता है साइड में बहुत बड़ा एक झाड़ है, आम का झाड़ हो गया, कोई बड़े मतलब काफ़ी बड़े झाड़ के साइड में लगा देते हैं, क्योंकि ज़मीन में जो भी न्यूट्रिशन जो भी भोजन आदि होते हैं वो बड़े झाड़ का जड़ काफ़ी दूर तक फैला हुआ रहता है और वही वही बड़े झाड़ खींच के पूरा भोजन को खा लेते हैं और नारियल का पौधे को भोजन मिलते ही नहीं, अपना भोजन वो बना नहीं पाते। इसीलिए क्या है, ऐसे जगह में लगाना चाहिए। दूसरी बात, जैसे बड़े झाड़ के नीचे आप लगा दिए, किसी ऐसे जगह लगा दिए, बड़े झाड़ नहीं है लेकिन छोटे-छोटे झाड़ के बीच में आप लगा दिए, तो उसमें क्या है, पौधे को धूप नहीं मिलते हैं, पौधे मतलब जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया, जो भोजन बनाने की जो प्रक्रिया है वो सही ढंग से वो बना नहीं पाते और ऊपर से लाइट रोशनी भी उसको मिलते नहीं, तो वो उतना मतलब तरक्की कर नहीं पाते ताकि जल्दी जल्दी उसमें फल हो जाए और अच्छा ज़्यादा क्वांटिटी में फल दे, ये देना उसके लिए मुश्किल हो जाता है। इसीलिए दोस्तों ये जो जगह है किसी झाड़ के नीचे या किसी बड़े झाड़ के बाजू में। और कभी-कभी दोस्तों देखा जाता है कि पपीता के झाड़ के आजू-बाजू कभी-कभी हम नारियल का पौधा लगा देते हैं या नारियल के पौधे के बाजू में हम पपीता के झाड़ लगा देते हैं। पपीता के जो झाड़ होता है तो ये जो झाड़ है इसको आप नारियल के पौधे के कोई भी पौधे के साइड में आप ना लगाए, पपीता के झाड़ काफ़ी दूरी में लगाए, कोई झाड़ के कभी नारियल का जो पेड़ आप लगा रहे हैं उससे काफ़ी दूर में लगाए, या कोई भी आपका ज़रूरती पेड़ है उसके उससे थोड़ा दूर में लगाए पपीता का पौधा, क्योंकि उसमें पपीता के पौधे का जो जड़ है वो हद से ज़्यादा दूर तक वो फैल जाता है और उसमें इतना पावर होता है उस जड़ में, जितने भी भोजन आदि ज़मीन में होते हैं वो खींच के पूरा ही खा लेते हैं, दूसरों को और देते ही नहीं। इसलिए दोस्तों पपीता के झाड़ अगर कभी आप लगाए या नारियल झाड़ या कोई भी झाड़ के पास पपीता के पौधा हो गया है तो उसको आप वहाँ से हटा दीजिए या तो कहीं दूसरा जगह में पपीता का झाड़ आप लगाइए। तो दोस्तों ये दो तीन बात आपसे हो गया। दूसरी बात, आप जो नारियल का पौधा जब लगाएँगे तो ब्रीड कैसे चॉइस करेंगे दोस्तों? ब्रीड आपको देखना है, ब्रीड चॉइस करके लगाना है, कोई लोकल पौधा नहीं लगाना है। नारियल का पौधा जो लोकल होता है दोस्तों वो काफ़ी हाइटेड होता है और पतला चिकना टाइप का दिखता है और उसका कलर में भी थोड़ा ये ज़्यादा ग्रीन दिख रहा है, वो उतना ग्रीन नहीं होता है, थोड़ा लाल टाइप का दिखेगा। इसका मतलब नहीं लाल हुआ मतलब ये लोकल है ऐसा बात नहीं, या लाल ऐसा भी होता है जो अच्छा हाइब्रिड में आता है, जो मैं आज लो, आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये पौधा मैं ला के रखा हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए। ये जो कलर आप देख रहे हैं पौधे का, ये कलर आपका ब्रीड है, ये एक सिलोन ब्रीड का आता है, ये एक संतरा टाइप का कलर का है। आप थोड़ा ध्यान से देखिए, इस प्रकार का कलर जो है ये लोकल नहीं है, लेकिन लोकल जो है ये इतना डार्क नहीं है, वो इससे कम डार्क में आता है, जो एक हल्का लाल सा दिखता है, लेकिन इस टाइप का ये संतरा कलर नहीं होता है। ये लोकल नारियल में आता है वो वाला, और ये जो संतरा कलर ये एक हाइब्रिड नारियल में आता है। ये काफ़ी कीमत भी है इस नारियल का और इसका पैदावार भी बहुत है। जैसे इसके नारियल में अगर फल लगता है तो बहुत क्वांटिटी में लगते हैं। तो इसका जैसे मैं दिखाना चाहूँगा, इसका जो पत्ता भी है, पत्ता भी थोड़ा आपको लाल लाल दिखेगा और इसका जो पौधे का जो कलर है, कलर देखिए आप, एकदम संतरा कलर का है ये। इस टाइप का कलर वाला जो अगर आप मिल जाए तो आप उसको लगा सकते हैं। और इसका नाम सिलोन वैरायटी में आता है ये, कि ये ये भी मलेशियन ग्रीन का ही है, ये मलेशियन ब्रीड का है, लेकिन मलेशियन का डार्क बोलता है कोई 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 सिलोन बोलता है इसको। इस ब्रीड को भी आप लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों पौधा जैसे लगाएंगे, लगाने से पहले जगह को जो चॉइस करोगे, चॉइस आपको ठीक से करना है, कौन सा जगह पे आप लगा रहे हो ये विशेष ध्यान में रहे। आजकल जगह बहुत शॉर्टेज हो गया लोगों के पास, इसीलिए कहीं भी जैसे तैसे भी कहीं भी लगा देते हैं। अगर प्लेस सही नहीं होता है उसके बाद उसमें आप खाद दे दिए, पानी दे दिए, लेकिन उतना अच्छा हो नहीं पाता। पौधा अच्छा हो जाता है लेकिन उतना अच्छा हो नहीं पाता है। हमारे क्षेत्र में दोस्तों काफ़ी दिनों से बारिश हो रहा है, लगातार बारिश रुकने का नाम नहीं है, इसीलिए मैं एक्चुअली पौधा लगा कर आप लोगों को दिखा नहीं पाया क्योंकि बारिश बहुत हो रहा है। अभी भी बारिश रनिंग में मैं एक ट्रिपल के नीचे बैठ के मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो इसीलिए क्या है लगा के दिखा नहीं पाया, लेकिन आप समझ गए होंगे कि मेरे कहने का मतलब क्या है। कभी भी आप लगाए दोस्तों तो खुले आसमान के नीचे लगाए, मतलब खुले चारों आजू बाजू में कहीं बड़े साइज़ का पौधा ना हो, पेड़ पौधा ना हो, किसी छायादार जगह में ना हो। और कोई कोई देखा जाता है कि पौधा जैसे नारियल का पौधा किसी तालाब के मेड़ के ऊपर लगा देते हैं, जहाँ पानी रुकाना मुश्किल हो जाता है। नारियल के पौधे के साइड से बांध कर पानी देना चाहिए, ये मैं मेरे पिछले वीडियो में मैं बताया हूँ। तो अगर पानी बांधने का जगह है ही नहीं, कहीं एक मेड़ के ऊपर लगा दिया जहाँ पानी देना, देने से रुक, रुकेगा नहीं, ऐसे जगह पर ना लगाए, समतल भूमि पर लगाए जो जहाँ आप चारों तरफ से मेड़ लगा के उसमें पानी दे सको।
तो दोस्तों कुछ कुछ छोटी छोटी जानकारी है और मेरे चैनल में और कोई कम से कम पाँच सात दस वीडियो पहले से नारियल के बारे में डाला हुआ है, आप लोग वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। और हमारे चैनल में दोस्तों पेड़ पौधों से रिलेटेड जो भी किसके मतलब उसको किस प्रकार केयर किया जाए क्या नहीं, इस विषय में आपको सारी जानकारी मिलते जाएंगे दोस्तों। तो मेरे चैनल को आप लाइक शेयर ज़रूर करिए। और मैं फिर से कहना चाहूँगा, अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।